Om shanti. आज 16 नवंबर 2021 हम सुनेंगे प्रातः साकार हिंदी मुरली आज का महावाक्य। इस महावाक्य में बाबा समझाते हैं, मीठे बच्चे ज्ञानवान बनो तो धनवान बन जाएंगे। जगदम्बा ज्ञान ज्ञानेश्वरी ही राज राजेश्वरी बनती है। बाबा ने बहुत सुंदर राज खोला है। इस समय हम ज्ञानवान बनेंगे, अर्थात इस समय ब्राह्मण होकर के परमात्मा से ज्ञान लेंगे तो सतयुग में हम धनवान बन जाएंगे। तो इसका सबसे बड़ा उदाहरण है माँ जगदम्बा, जो तो कुछ भी लेकर के नहीं आई यज्ञ में, तो वो तो वो ज्ञान ज्ञानेश्वरी बनी, तो सतयुग में तो क्या बनेंगे, राज राजेश्वरी बन जाएंगे। तो इसका मतलब हमारा मम्मा जैसा पुरुषार्थ करके बने तो हम भी ऐसा पुरुषार्थ कर सकते हैं। प्रश्न है, बाप को अपने बच्चों पर तरस पड़ता है, इसलिए श्रेष्ठ तकदीर बनाने के लिए कौन सी श्रीमत देते हैं? बच्चों के लिए दया आता है, इसलिए श्रेष्ठ तकदीर बनाने का श्रेष्ठ श्रीमत देते हैं। उत्तर, मीठे बच्चे, सिर पर जो पाप का बोझा है उसे मौत के पहले याद की यात्रा में रह करके उतार दो। कोई भी विकर्म नहीं करो। बाप आए हैं तुमको जमघाटों की फांसी से छुड़ाने, इसलिए अब ऐसा कर्म नहीं करना जो हमें बहुत कड़ा सजा मिलने वाला। बहुत सुंदर उत्तर बाबा सुनाते हैं। आज का गीत है, रात के राही थक मत जाना, सुबह का मंजिल दूर नहीं है। Om shanti. मीठे मीठे रूहानी बच्चों ने इस गीत का अर्थ तो समझा। बाप आए हैं भक्ति रूपी रात का विनाश कर दिन स्थापन करने, क्योंकि बाप को ही बुलाते हैं, हे पतित पावन आओ। समझते हैं कई समय हम पावन थे, अब पतित बने। चीज वो मांगी जाती है जो पहले थी अब नहीं। तो इसीलिए परमात्मा को हम बुलाते आए, जो एक समय था अब नहीं है। तुम बच्चे जानते हो पवित्र देवी देवताओं की राजधानी थी, ज्ञान मिला हुआ है। ज्ञान ज्ञानेश्वरी ही फिर राज राजेश्वरी बनेगी। जैसे जगदम्बा लक्ष्मी अलग अलग है, लक्ष्मी सतयुग में होगा, जगदम्बा इस समय का है, सबका मनोकामना पूर्ण करने वाली। लक्ष्मी को कभी जगदम्बा नहीं कहेंगे। लक्ष्मी को तो माँ जगदम्बा इस समय जो पुरुषार्थ करके जो प्रारब्ध बनाई है तो वो लक्ष्मी को मिलने वाला है। लक्ष्मी को उनको दो बच्चे ही मातेश्वरी कहेंगे। कितना गहराई बात बाबा समझाते हैं। यहाँ जगदम्बा को सब भारतवासी जो भी रिलीजियस माइंडेड हैं सब माँ माँ करके पुकारती है। देवी देवताओं के मंदिर में जाकर उनकी भक्ति करते हैं, पूजा करते हैं, मानत करते हैं। अभी तुमको मालूम हुआ ना कि हमने बहुत भक्ति की है, दान पुण्य आदि जितना तुमने किया उतना और कोई ने नहीं किया होगा। ढाई हजार साल लगातार हमने भक्ति किया तो त्रिषष्टि जन्म पा करके तुमने जास्ती सबसे जास्ती भक्ति की है। पहले से शुरू किया द्वापर का शुरुआत में, तो ये कलयुग अंत तक तुम्हें भक्ति किया। अब तो तुम्हें शूद्र से ब्राह्मण जन्म मिला है। तुम तुमने अपना यादगार जीते जी देखा है। बाबा कहते ये भी सूक्ष्म राज बाबा समझाते हैं। आदि देव और आदि देवी हैं जिसको जगदम्बा कहते हैं। अभी तुम जानते हो जगदम्बा धनवान बनती है, तुम उनके बच्चे हो ना। अब तुम पढ़ रहे हो तो वो है गॉडेज ऑफ नॉलेज। इस नॉलेज से कभी राजा रानी नहीं बनते। ये दुनिया का स्कूल कॉलेज का पढ़ाई से कभी राजा रानी नहीं बनेंगे। वो तो एक जन्म का, एक जन्म का कोई पद मिलेगा, एक जन्म का कोई डिग्री मिलेगा। तुम जानते हो हम आत्माएं Shiv Baba के बच्चे हैं और यह है प्रजापिता ब्रह्मा जिसका तन में स्वयं भगवान आया है। Shiv Baba इन तद द्वारा नई दुनिया की स्थापना कर रहा है। तो बाबा ने हमें कितना सुंदर राज समझाते हुए कहा, तुम इस जन्म में अपना यादगार तुम देख चुके हो, देख रहे हो। गाया भी हुआ है ब्रह्मा द्वारा स्थापना, ये अच्छी रीति समझकर धारण करना है। कहते हैं ना, शेरनी की दूध के लिए सोने का बर्तन चाहिए। यो ज्ञान भी है सर्वशक्तिमान परमपिता परमात्मा का है, उसके लिए भी बुद्धि रूपी बर्तन सोने का चाहिए। नई दुनिया में आत्मा और शरीर दोनों सोने के बनते हैं ना। अभी तुम्हारी आत्मा पत्थर का बर्तन है। बाबा समझाते जैसे जैसे हमारी आत्मा डिग्रेडेड हुआ, बुद्धि भी हमारा पत्थर जैसा बन गया, तो शरीर भी ऐसा ही तमो प्रधान बन गया। तो भारत में ही शाम और सुंदर, पतित और पावन कहते ना। दूसरा कोई खंड में ऐसे नहीं कहेंगे कि हम पतितों को आकर पावन बनाओ। कहते हैं दुख से छुड़ाए शांति में ले जाओ।
भगवान को हमने ऐसा प्रार्थना किया तो हमने मिनती किया। विवेक भी कहता है हम भारतवासी पावन थे, इन लक्ष्मी नारायण का राज्य था, भल कितने भी बड़े आदमी हैं तो वो भी गुरु के पाँव में गिरते हैं, क्योंकि गुरु ने संन्यास धारण किया हुआ है। तो ब्रह्मचर्य व्रत पालन करते हैं, पवित्रता का मार्ग पर चलते हैं। इसीलिए पांच विकार को छोड़ा है तो विकारी क्या करते हैं, निर्विकारियों को मान देते हैं, पाँव में पड़ते हैं। तो ये सत्यता हम सभी देखते हैं संसार में, पवित्रता का ही मान है। द्वापर से राजा रानी और वजीर होते हैं, सलाह देने वाला। सतयुग में राजा रानी को कोई वजीर नहीं होगा, कोई सलाह देने वाला नहीं होगा। तो जब पतित राजा रानी होते हैं तो एक वजीर रखते हैं। अब तो देखो बहुत पतित हो गए ना, तो सैकड़ों वजीर रखते हैं। तो ये विधानसभा में जाओ, पार्लियामेंट में जाओ, तो कितना वजीर है ना उनको सलाह देने के लिए। यह है ड्रामा की भाभी। बाबा बतलाते हैं देखो कैसे ड्रामा की भाभी बनी हुई है। तो पहले जरूर भारत ही था, फिर दूसरे धर्म वाले आए हैं। तो ये बाबा तो हमें ज्ञान सुनाते हैं, समझाते हैं। बाप समझाते हैं इस समय तुम हो ज्ञान गणेश्वरी, जगदम्बा है ब्रह्मा की बेटी, गॉडेज ऑफ नॉलेज। जगदम्बा ज्ञानवान है ना, जो दूसरे जन्म में धन लक्ष्मी बनती है। तो ये विष्णु का लक्ष्मी नारायण अर्थात नारायण का पत्नी बनेगी। तो तुमको अभी बाप तो ज्ञान सिखा रहा है, तुम जानते हो हम वह धनवान बनेंगे। दुनिया में यो किसको पता नहीं कि यह लक्ष्मी नारायण धनवान कैसे बने। तो ये राज बाबा ने हमको खोला है। लक्ष्मी नारायण तो वही ब्रह्मा सरस्वती है। लक्ष्मी नारायण बाबा कहते हैं तो नारायण अभी ब्रह्मा है, तो लक्ष्मी अभी तो सरस्वती है, जगदम्बा है। तो ब्रह्मा जगत पिता है, तो जरूर ब्राह्मण ब्राह्मणिया बहुत होंगे। इस समय हमारी जन्म हुआ, हम गोद का बच्चा बने। तुम कितने ब्राह्मण ब्राह्मणिया हो तुम जानते हो, हम इस ज्ञान से भविष्य में ऐसे धनवान बनेंगे। एकदम गॉडेज ऑफ वेल्थ, तो इनसे अधिक वेल्थ किसके पास हो नहीं सकता। इसीलिए गाया जाता है knowledge is source of income. जज, बैरिस्टर आदि नॉलेज से बनते हैं ना।
नॉलेज है तब तो किसी को जज कहते हैं, किसी को इंजीनियर कहते हैं, किसी को डॉक्टर कहते हैं। कोई कोई डॉक्टर को एक एक केस का लाख रुपया मिलता है। कोई राजा रानी व प्रिंस बीमार हुआ तो डॉक्टर ने बीमार से छुड़ाया तो राजा रानी क्या करते, खुशी में जाकर बड़ा बड़ा मकान बनाने के लिए पैसा दे देते हैं। कितने इनकम हुई ना, तो पढ़ाई से ही पद पाते हैं। तो यो तुम्हारी भी पढ़ाई है, धंधा भी है। बाबा समझाते हैं ये पढ़ाई अभी तुम्हारा इस तमो प्रधान शरीर लेकर के तुम पढ़ रहे हो तो तुम्हें प्रारब्ध मिलने वाला सत्ययुग में कंचन काया शरीर में प्रारब्ध मिलेगा, संपद मिलेगा, धन मिलेगा। तुम मीठे बच्चे अब सौदा करने आए हो। ककपन देकर के लाख तुम कमाते हो, तुम ककपन देते हो। इस समय जो भी तुम्हारा टोटा फोटा जो भी है तो बाबा को दे देते हो। बाप अविनाशी सर्जन भी है, सदैव हेल्दी बनाने के लिए बाबा हमें योग सिखा रहा है। बाबा कहते हैं मैं गारंटी करता हूँ तुम एबार हेल्दी एक और जन्म के लिए बनेंगे। तो ऐसे सर्जन की दवाई तो अर्थात श्रीमत पर क्यों नहीं चलना चाहिए। जब हमें इतना आमदनी होता है, कमाई होता है, बाप की बात तो मानो, मुझे याद करो। बाबा एक ही तो बात बार बार हमें सुनाते हैं, कहते हैं ना, सिमर सिमर सुख पाओ, कलह क्लेश मिट सब तन के। गारंटी करता है बाबा। भक्ति मार्ग में कोई कलह क्लेश मिटता नहीं है। कितना भी कीर्तन आदि गाते हैं, कितना भी भक्ति करते हैं, बहुत सन्यासी लोग भी बीमार में तो अर्धांग में पड़े रहते हैं, जैसे पागल हो जाता है। तो ये बीमार में बेहोश होकर के पड़े रहते हैं, बहुत दुखी होकर के पड़े रहते हैं। तुम बच्चे जानते हो बाप की श्रीमत पर चलेंगे तो हम एवर हेल्दी बनेंगे। तो वहाँ आयु एवरेज तो 125 से 150 वर्ष रहती है। तो ऐसे नहीं कि द्वापर में एकदम 35 वर्षों की हो जाती है एवरेज आयु, नहीं, पहले 100, इसके बाद तो पहले 100, सवा सौ, एक सौ, एक सौ पच्चीस, फिर होगा 70, 80। तो अब तो देखो तो 35-40 वर्ष तक आकर पहुंची है एवरेज आयु। तो छोटेपन में ही मर पड़ते हैं, क्योंकि भोगी है ना, भोगी जीवन को अपनाया है, जोगी जीवन को तो कैंसिल कर दिया। तुम जानते हो अभी भोगी से जोगी बन रहे हैं, हम जो भोगी से जोगी बन रहे हैं। तो वह सतयुग में आयु इतना बड़ी होगी जो अकाली मृत्यु किसी का नहीं होगा। बाप स्मृति दिलाते हैं तुमको कितना राज्य भाग्य था सतयुग में, तुम सोच भी नहीं सकते हो, अभी अंदाजा भी नहीं लगा सकते हो। तो अब रावण ने तुम्हारा सब कुछ लूट लिया। वह तो यह मंदिर आदि होते नहीं। तुम्हारा स्लोगन भी है ना, भारत का आदि सनातन देवी देवता धर्म जिंदाबाद, बाकी सब मुर्दाबाद, अर्थात अनेक धर्म विनाश हो, एक धर्म स्थापना हो। तो वह सिर्फ एक ही भारत खंड था और कोई नहीं खंड था। एक खंड में भारत ही जरूर, भारत जरूर थोड़े होंगे, नौ लाख होंगे, नौ लाख का अंदाज होंगे। तो ये बढ़ते बढ़ते त्रेता में जाकर के अंत में जाकर के तैंतीस करोड़ होगा। तो आज देखो कितना बढ़ते बढ़ते कितना हो गया। तुम लिख सकते हो थोड़े समय में भारत की आबादी नौ लाख होगी तो और सब खत्म हो जाएंगे। ये बाबा समझाते हैं, ये आथत तुम सबको दे सकते हो। ये गॉड्स प्लानिंग चल रहा है। एक धर्म की स्थापना अब हो रही है। न्यू डिटी राज्यों में एक भाषा एक ही रस्म रिवाज होगा सतयुग में। तो यहाँ एक की रस्म, तो यहाँ हर एक की रस्म अपनी अपनी है। एक ही घर में भिन्न भिन्न मत मतांतर चलते रहते हैं। तो सतयुग में वन राज्य वन कम्युनिटी थी। तुम ऐसे ऐसे स्लोगन अकबर में भी डाल सकते हो। बाबा से राय लेते हैं कि बाबा पैसा खर्च कर अकबर में डाले, तो बाबा कहेंगे भल डालो। मनुष्य को मालूम पड़े कि क्या हो रहा है, ब्रह्मा कुमारी क्या कर रहा है, अर्थात परमपिता परमात्मा तो ये आकर के पतितों को पावन कैसे बना रहा है। कहते भी है ना, क्राइस्ट से तीन हजार वर्ष पहले ये भारत स्वर्ग था, वन रिलीजन वन कम्युनिटी थी सूर्यवंशी देवी देवताओं की। तो इस महाभारत लड़ाई के बाद स्वर्ग के गेट खुले थे। तो अकबर में डालो नाम बीके का हो, नाम बीके का हो, परंतु बीके तब कहला सकते जब पवित्र रहे। ये भी बाबा समझाते हैं। तो नाम को बुलाया है, बाप को बुलाया है और बाबा आया है, तो अब बाप से प्रतिज्ञा करो, हम बाकी जीवन हम अवश्य हम पवित्रता मार्ग पर चलेंगे, पवित्र होकर के रहेंगे। भक्ति मार्ग में कितना धक्का खाए, जग जप तप आदि कितना किया, तीर्थ यात्रा कितना किया। पहले एक शिव की मंदिर करते थे, फिर देवताओं की मंदिर बनाते थे। अभी तो व्यभिचारी बन पड़े हैं। कितना कुछ, कितना ना कितना पूजा पाठ कितना कुछ करते हैं। अब बाप तुमको सब दुखों से छुड़ाते हैं। बाप तुम बच्चों को नॉलेज देते हैं, कितना ऊंच मनुष्य से देवता बनाते हैं। सतयुग में तुम्हारे पास सब कुछ सोने का होगा। बाबा कहे तो इसके लिए तुम्हें नशा भी तुम्हें बढ़ाना चाहिए, खुशी भी तुम्हें बढ़ाना चाहिए। बाप तुमको श्रीमत दे रहा है, बच्चे स्वर्गों का मालिक बनो, तुम फिर श्रीमत पर क्यों नहीं चलते हो? बाबा इतना आसानी से हमें तो पतित से पावन बनाते हैं तो हमें थोड़ा कोशिश भी करना चाहिए ना। तो बाप जमघाटों की फांसी से छुड़ाते हैं। कितने इंपॉर्टेंट बात बाबा सुनाते हैं, जमघाटों की फांसी से बाबा छुड़ाते हैं, अर्थात गर्भ जेल की सजाओं से बाबा छुड़ाते हैं। तुम स्वर्ग के महल में रहते हो, स्वर्ग के महल में तुम जन्म लेंगे, तुम्हें रोएंगे नहीं। जन्म का बाद तो वर्तमान समय में बच्चे रोते हैं, तो इसका कारण भी बाबा बहुत बार समझाया है। यह है जेल, क्योंकि मनुष्य पाप कर्म करते रहते हैं, वह पांच विकार ही नहीं होगा जो राजा रानी प्रजा के मर्तबों में फर्क होगा ना। बाबा कहते हैं सतयुग में पांच विकार होगा नहीं, फिर भी राजा रानी प्रजा नौकर चाकर मर्तबा में फर्क होगा, क्योंकि पढ़ाई अच्छा रीति जो किया उसको ऊंचा मर्तबा मिलने वाला। तो पैसा कमाने के लिए मनुष्य मेहनत तो करते न है, करते हैं ना। तो वह बोझिर नहीं, क्योंकि तुम यहाँ की प्रारब्ध पाते हो। अभी ब्राह्मण होकर के तुम पुरुषार्थ करते हो, इसका प्रारब्ध पाते हो सतयुग में। अब बाप कहते बच्चे तुम श्रीमत पर चलो, मैं दूर देश से आया हूँ, परम धाम से आया हूँ, पतित शरीर में पतित राज्य में देखो, यह है रावण का देश, ये रावण देश पराया देश है, तुम बच्चों को आकर वर्षा देता हो, ऐसे बाप की आज्ञा ना मानना तो वो तो कपोत ठहरा ना। बाबा अफसोस का बात समझाते हैं। तो विकार के पीछे इतना थोड़ी ही हैरान होना चाहिए। बाबा कहते हैं यह विकार दुख देने वाला है, पतितों को पावन बनाना यह मेरा काम है, मेरा बात मान करके देखो मैं तुम्हें क्या से क्या बना देता हूँ। तो उसके लिए गायन है, अंतकाल जो स्त्री सिमरे तो वेश्या जोनि को अपनाना पड़े। कितनी अच्छी अवस्था होनी चाहिए ना अंतिम समय, अंतोमति सोगति, गृहस्थ व्यवहार में रहते बुद्धि से समझना है कि यह सब खत्म हुए पड़े हैं, हमारा तो एक बाबा है। अब बाप की कभी माला सिमरी जाती है क्या? मैं तुम बच्चों को स्मृति दिलाता हूँ कि मुझे याद करो। तो इसीलिए बाबा की तो माला को जपना तुम्हें नहीं है, बाबा को याद करना है। बाबा उदाहरण भी देते हैं, तुमको बहुत बल मिलेगा, विकर्म विनाश होंगे, बलवान बन जाएंगे। बाबा को याद करने से, याद करने का तरीका भी हमें समझना चाहिए। यह लक्ष्मी नारायण बलवान है ना, जो जो बलवान होते हैं वो राजा ही पाते हैं। बाबा अपना मिसाल बताते हैं, ब्रह्मा बाबा मैंने बारह गुरु किया, गुरु ने कहा सुबह को उठ करके हजार मालाएं जपो। तो हम कहते थे कोई और टाइम बताओ, और टाइम बताओ, सारा दिन धंधा धोरी से थक जाते हैं, सुबह उठ नहीं पाता हो। जैसे तुम कहते हो बाबा सवेरे उठ नहीं सकते। बाबा समझाते हैं, ब्रह्मा बाबा अपना अनुभव सुनाते हैं। बाप कहते हैं तो ऐसे मत कहो हम पवित्र नहीं रह सकते हैं, सुबह उठ नहीं सकते हैं, याद में नहीं रह सकते हैं। याद नहीं करेंगे तो विकर्म विनाश कैसे होगा? तुमको तमो प्रधान से शतो प्रधान जरूर बनना है, तो कैसे बनेंगे? तो तुम्हें उठना है, तुम्हें याद करना है, तुम्हें पवित्र रहना है। ये अंतिम जन्म है बच्चे, जरूर पवित्र बनो। बाप की श्रीमत पर नहीं चलेंगे तो क्या पद पाएंगे? आधा कल्पों से मुझे बुलाया ना, अब मैं कहता हूँ पावन बनकर मुझे याद करो। औरों को भी रास्ता बताते रहो, तो मैसेज देते रहो। बाप कहते हैं मन मना भव, मौत सामने खड़ा है, तुमको ही मैसेंजर अथवा पैगंबर कहा जाता है। तुम ब्राह्मणों के सिवाय कोई मैसेंजर बन नहीं सकता। पतित पावन Shiv Baba आते हैं संसार में, ब्रह्मा का तन में, किसमें प्रवेश करते हैं ये भी लिखा हुआ है। ब्रह्मा द्वारा स्थापना, ब्रह्मा का तन को ठिकाना कर लिया, तो किराया में ले लिया, तो यह समझते थोड़ी ही है, भक्ति से आया हुआ ना सभी। सूक्ष्म वतन में प्रजापिता ब्रह्मा होगा क्या? तो यहाँ ही पतित से पावन बनते हैं। साइलेंस बल से स्थापना होती है, साइंस बल से विनाश होती है। ये भी क्लियर बात बाबा समझाते हैं। सभी कहते हैं शांति कैसे मिली? अब आत्मा तो है ही शांत स्वरूप ना। यहाँ आए हैं पाठ बजाने, यहाँ शांत तो कैसे रहेंगे? तो वो शांति शांति धाम में मिलेगी, यहाँ तो दुख मिलने वाला है। सतयुग में सुख शांति दोनों होगा, तो परम धाम में शांति अवश्य तुम्हें मिलेगा। अब तुम बच्चे यहाँ सम्मुख सुनते हो, बाप कहते हैं पतित मेरी साथ कब ना मिले। बाबा ने ऑर्डिनेंस जारी करते हैं, पतित होकर तो मेरे साथ मिलने के लिए मत आओ, नहीं तो ले आने वाली ब्राह्मणी पर पाप चढ़ेगा। तो बाबा समझाते हैं वास्तव में इंद्र सभा यह है, इंद्र सभा है यह ज्ञान सब्जपुरिया पोखराजपुरिया है। तुम सब जो ज्ञान में चलने वाले हो, तो ज्ञान सुनाने वाले हो, तुम सब परिया हो। अगर तुम ना समझ करके किसी को अज्ञानी को ले आते हो, भिखारी को ले आते हो, तो इसका पाप तुम्हें लगने वाला है, तो और ही धक्का लगेगा। बाबा सख्त मना करते हैं, कोई पतित को ले नहीं आना है। ये मधुबन पवित्र भूमि है। आगे बाबा हमेशा पूछते थे कि प्रतिज्ञा किया है, कहते हैं पुरुषार्थ कर रहा हूँ बाबा। तो अब पक्का निश्चय हो तब मिले। बाबा ने साफ साफ बता देते हैं, पक्का अगर पवित्रता पर निश्चय है, पवित्र रहने के लिए तो प्रतिज्ञा किया है तब आकर के मिलो। अगर मिलकर विकार में गया तो सौ गुना दंड बढ़ जाएगा, पड़ जाएगा। बाबा समझेगा शायद इनकी तकदीर में नहीं है, तभी तो इतना क्वेश्चन करते हैं, पवित्रता को इतना घबराती है। तो बाप तो तदबीर बताते हैं तकदीर बनाने के लिए, तो सबकी सदगति करने वाला तो एक Shiv Baba है, तो उनको तो फोटो निकाल नहीं सकते क्योंकि दिव्य दृष्टि से ही देख सकते हो, उनका कोई तो शाकाहारी कोई फोटो नहीं हो सकता। बाकी जाना जा सकता है, अनुभव कर सकते हो। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार एक नंबर, ऐसी अवस्था बनानी है जो अंतकाल में एक बाप की याद आए, दूसरा कोई याद ना आए, बुद्धि में रहे यह सब विनाश होने वाला है। नंबर दो पॉइंट, अपने आप को तो करेक्ट बनाना है, इस अंतिम जन्म में पवित्र जरूर बनना है। तो डर रखना है कि हमसे कोई पाप कर्म ना हो जाए, तो अगर हो जाए तो हमें सजा मिलने वाला है। तो वरदान है नंबर वन बिजनेसमैन बन, एक एक सेकंड व संकल्प में कमाई जमा करने वाले पद्मा पदम पति भव। इसका अर्थ भी बाबा सुंदर समझाते हैं। नंबर वन बिजनेसमैन वो है जो स्वयं को बिजी रखने का तरीका जानता है। बिजनेसमैन अर्थात जिनका एक संकल्प भी व्यर्थ ना जाए, हर संकल्प में कमाई हो। जैसे वो बिजनेसमैन एक एक पैसे को कार्यों में लगाकर पदम गुना बना देते हैं, ऐसे आप भी एक एक सेकंड बाद संकल्प कमाई करके दिखाओ तब पदमपति बनेंगे। तो इससे बुद्धि का भटकना बंद हो जाएगा और व्यर्थ संकल्पों की कंप्लेन भी समाप्त हो जाएंगे। तो ये है बिजनेस में बनने का तरीका बाबा बताते हैं। तो स्लोगन है, जो मांगता है तो वो खुशी के खजानों से संपन्न नहीं हो सकता है। इसीलिए बाबा कहते मांगने से मरना भला। तो मांगो मत, तो मांगना क्यों है? तो ये मांगने का बारे में बाबा ने समझाया। तो अगर मांगोगे तो तुम्हारा खुशी गायब हो जाएगा। तो आज का समान है, मैं पद्मा पदमपति आत्मा हूँ। अच्छा, Om shanti.